Hello friends, welcome to my channel. आज हम बात करने वाले हैं Yes Bank के बारे में। काफ़ी दिनों के बाद आज Yes Bank में तेज़ी देखने को मिली और चलिए हम देख लेते हैं इसके पीछे रीज़न क्या है। पहली न्यूज़ यहाँ पे निकल कर कर आई है, नेगेटिव है, नेगेटिव न्यूज़ है। Anand Rathi maintain sell rating with price target of rupees fourteen. तो आनंद राठी एक फाइनेंशियल फर्म है जो इन्वेस्टर्स को सजेशन देती है। तो उन्होंने कहा है कि आप ये Yes Bank का रेट जो है सिर्फ चौदह रुपये होना चाहिए। और दूसरी न्यूज़, जैसे कि आपको पता है, निर्मल बैंग, इन्होंने भी आ, सेल रेटिंग का कॉल दिया था जो कि सिर्फ थर्टीन रुपीज़ इसका रेट है करके बताया था। अगर हम पॉजिटिव न्यूज़ के बारे में बात करें तो जैसे कि आप कल के वीडियो में आपको मैंने बताया था कि यहाँ पे rate of interest, fix deposit पर रेट ऑफ इंटरेस्ट रिवाइज हुआ है Yes Bank में, जो कि दूसरे बैंकों के मुकाबले काफ़ी अच्छा है और इससे जो है इन्वेस्टर्स को Yes Bank एनकरेज कर रहा है ताकि इन्वेस्टर्स इसमें ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्ट कर सके और ये अमाउंट एक्यूमुलेट करके Yes Bank दूसरे फर्म्स को, जैसे कि स्मॉल सेक्टर फर्म्स हैं, उन्हें जो है ज़्यादा से ज़्यादा लोन दे सके। चलिए हम चार्ट पे देख लेते हैं इसके परफॉर्मेंस को, आज के परफॉर्मेंस को। जैसे कि आप देख सकते हैं कि आठ फरवरी को, आठ फरवरी को इसमें हाई लगाया था सत्रह रुपये का, सत्रह रुपये ट्वेंटी सिक्स पैसा। उसके बाद में लगातार इसमें गिरावट देखने को मिल रही थी। आज ऑल ऑफ ए सडन इसमें जो है तेज़ी देखने का, देखने को मिला आपको। और यहाँ पे आरएसआई भी जो है इंडिकेटर बता रहा है ये पॉजिटिव साइड पर, इस, जैसे कि आप देख सकते हैं कि इंडिकेटर पॉजिटिव साइड है यहाँ पे, यहाँ पे 43.74% बता रहा है, जो कि बहुत अच्छा परसेंटेज है। विलियम परसेंटेज भी जो है 65%, माइनस सिक्सटी फाइव परसेंट बता रहा है। और जैसे कि आप देख सकते हैं, मैंने कल के वीडियो में बताया था सिक्सटीन रुपीज़ फिफ्टी पैसे पर इसका जो है रेसिस्टेंस था। उसी तरह आज फिफ्टी, सिक्सटीन रुपीज़ फिफ्टी पैसे पर इसने अपना हाई लगाया था और इसके बाद में इसमें प्रॉफिट बुकिंग आ गई थी। चलिए हम एनएसई के वेबसाइट पे चलते हैं और जैसे कि मैंने अपने पिछले वीडियोस में भी बताया था, ये एक ऑपरेटर की चाल है क्योंकि डेली इसमें 45% के ऊपर डिलीवरी उठाई जा रही थी। चलिए आज देख लेते हैं क्या इसमें परफॉर्मेंस रहा है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि इसका लो लगा था फिफ्टीन रुपीज़ सिक्सटी फाइव पैसे पर, हाई लगा था सिक्सटीन रुपीज़ फिफ्टी फाइव पैसे पर, फिफ्टीन रुपीज़ सिक्सटी फाइव पैसा, यानी कि यहाँ हाई लो के बीच में एक लगभग एक रुपये का डिफरेंस है। और ये ओपन हुआ था फिफ्टीन रुपीज़ एटी फाइव पैसे पर और इसकी क्लोजिंग है सिक्सटीन रुपीज़ फिफ्टीन पैसे पर। और यहाँ ट्रेडेड क्वांटिटी है सत्रह करोड़ लगभग तीस लाख। ये एक बड़ा क्वांटिटी है बड़ा क्वांटिटी है जिसमें ट्रेडिंग हुई है और डिलीवरी उठाई गई है लगभग साढ़े पाँच करोड़ की डिलीवरी उठाई गई है। और यहाँ पे अगर हम परसेंटेज की बात करें तो 31.60 परसेंट डिलीवरी उठाई गई है। ये 17 करोड़ 30 लाख के करीब जो है, इस इस, ये एक बहुत बड़ा फिगर है। इस पे 31.60 परसेंट बहुत अच्छी डिलीवरी उठाई गई है। और चलिए हम सपोर्ट और रेसिस्टेंस के बारे में बात कर लेते हैं। पहला सपोर्ट होगा फिफ्टीन रुपीज़ सेवेंटी वन पैसे पर, दूसरा सपोर्ट होगा फिफ्टीन रुपीज़ फिफ्टी एट पैसे पर, और थर्ड सपोर्ट होगा फिफ्टीन पॉइंट फोर फोर और फोर्थ सपोर्ट होगा फिफ्टीन रुपीज़ ट्वेंटी थ्री पैसे। और रेसिस्टेंस के बारे में बात करें तो सिक्सटीन रुपीज़ नाइन पैसा, और सेकेंड रेसिस्टेंस के बारे में बात करें तो सिक्सटीन रुपीज़ ट्वेंटी टू पैसा, third resistance sixteen rupees thirty six और fourth resistance sixteen rupees fifty seven पैसा। ठीक है, मेरा अभी भी जो है पॉजिटिव साइड, मैं अभी भी बुलिश हूँ। ये अगर जो इन्वेस्टर्स तीन महीने, छः महीने या एक साल के लिए इन्वेस्ट करके रखना चाहते हैं तो रखिए, इसमें ज़रूर आपको तेज़ी देखने को मिलेगी और एक मल्टी बैगर भी हो सकता है ये Yes Bank. ठीक है, ये मेरा मेरा सजेशन था। जो भी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से एडवाइस लेकर ही इन्वेस्ट कीजिए। ठीक है, I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। आपका समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।